इस दुनिया के सभी माबाप ये जानते हैं कि बच्चों के परवरिश करना कितना मुश्किल होता है क्योंकि बच्चे खुद से अपनी रक्षा नहीं कर सकते इसे लिए बच्चों को बड़े होने तक एक मा अपने बच्चे का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखती है ऐसे ही जानवरों की दुनिया में भी सिर्फ एक मा ही अपने बच्चों का ध्यान रखती है इसमें पिता का कोई हाथ नहीं होता एक माही होती है जो बच्चों को संभालती है लेकिन एनिमल किंग्डम में कुछ जानवर ऐसी माह होती है जो अपने ही बच्चों की दुश्मन होती है जिसके कारण वो उन्हें मार तक डालती है आज हम Animal Kingdom में कुछ ऐसी ही मा के बारे में बताने जा रहे हैं जिने अपने बच्चों से बिलकुल प्यार नहीं होता और कहा जाता है कि ये दुनिया की सबसे बुरी मा है ये केकड़े की एक ऐसी प्रजाती है जो Christmas Island में पाए जाते हैं और ये केकड़े लाल रंग के होते हैं जो अंडे देने के लिए समुद्र के किनारे जाते हैं और अंडे देकर वापस Island लौट आते हैं आपको बता दे कि ये केकड़े एक समय में बहुत ज्यादा मात्रा में अंडे देते हैं और साल में एक बार प्रजनन करते हैं करीब साल भर के बाद अंडों से बच्चे निकलते हैं और ये बच्चे धीरे धीरे आलेंड पर लौटने लगते हैं हर साल ये प्रोसेस चलता रहता है लेकिन ये अंडे से निकले हुए बच्चे जब आलेंड पर पहुँचते हैं तो इनके पेरेंट्स कैकडे अपने ही बच्चों को खाना शुरू कर देते हैं। करोडों की संख्या में जन्में इन छोटे बच्चों को अपने ही माबाब द्वारा खा लिया जाना। इसका क्या कारण है? इसका पता आज तक वैज्ञानिक भी नहीं लगा पाए है। पांडा दो साल में बच्चे दे पाती है लेकिन इन पांडा में एक खराबी होती है कि प्रजुनन की बाद ये जब बच्चे देते हैं तो उनका ठीक तरह से ध्यान नहीं रख पाते। क्योंकि पांडा ही एक ऐसा जानवर है जिसको अपने बच्चों को पालने का प्रॉसेस बहुत ही लंबा होता है। उन्हें अपने बच्चों पर बहुत ध्यान देना होता है। यही कारण है कि जब भी किसी मादा पांडा की ट्विन्स बच्चे होते हैं तो वो दोनों में इसे एक को ही अपनाती है और दूसरे को ऐसे ही छोड़ दीती है और इसी कारण पांडा की ये बच्चे मर भी जाते हैं सभी तरह की पांडा को भी कुछ समय तक अपने मा के प्यार और देखबाल की जरुवत होती है इसलिए पांडा की जनसंख्या बहुत कम है पांडा की ग्याने किसी मशीन के अंदर कुछ समय के लिए रखते हैं और पांडा का ध्यान भटकता है तो उसके बच्चों की अदला बदली कर देते हैं इससे दोनों बच्चों को मा का प्यार मिल जाता है और वो बड़े भी हो जाते है इसे दरियाई घोडा या जलिये घोडे की ना जाने रहता है ये एक विशाल जानवर होता है जिसका मुँ बहुत बड़ा होता है जिसके कारण शीर और मगर मच्च तक को अपने मुँ में दबा लेते हैं ये इतने खतरनाक होते हैं कि अपने ही बच्चे को अपना शिकार बना लेते हैं मादा हिप्पोपॉटिमस जब बच्चे को जन देती है उसके बाद उसके आसपास रहने वाले नर हिप्पोपॉटिमस उस बच्चे का शिकार कर लेते हैं चोटे हिप्पोपॉटिमस की माँ उसे बचाने की कोशिश करती है लेकि नर हिप्पोपॉटिमस उस चोटे हिप्पो को मार ही देते हैं उसको मार दिने के बाद उसके बचे हुई शव को वो घूमने वाले मगरमत चिखा जाते हैं. Number 4 is Hamsters ये Hamsters जीव बहुत ही छोटे होते हैं और ये जीव जितने छोटे होते हैं उससे भी छोटा इनका दिल होता है. इस प्रजाती की मादा सिर्फ बच्चे पैदा करना जानती है लेकिन उनका बिल्कुल भी ध्यान नहीं रख सकती. हालांकि ये जीव दिखने में बहुत ही प्यारे होते हैं लेकिन जब ये मादा बच्चे देती हैं उसके बाद बहुत ही क्रूर हो जाती है और एक निर्दई मा कहलाती है. दरसल हेम्स्टर्स मा अकसर अपने ही बच्चों को भोजन की रूप में ख्रहन कर लेती हैं हालांकि ये अपने सभी बच्चों को नहीं खाती लेकिन उनमें से एक कशिकार जरूर करती हैं. वेग्यानिकों का मानना है कि ये जीव आकार में बहुत ही छोटे होते हैं जिसके कारण इस जीव में उतनी ताखत नहीं होती कि अपने बच्चों को पाल सके। ऐसे में ये सिर्फ अपने जिम्मेदारियों से बचने के लिए अपने ही बच्चे को मार कर खा जाती है और ढखकर भी नहीं लेती। इन बच्चों को खाने से हैंस्टर्स को भारी मात्रा में प्रोटीन मिलता है जिसे वो अपने दूसरे बच्चे को पालने में इस्तिमाल कर लेकिन ये स्टॉक बर्ड अपने ही घोसले से अपने बच्चे को गिरा देते हैं। उंचाई में घोसला होने के कारण जब इन पक्षियों को इनकी मादवारा नीचे गिराया जाता है तो ये बच्च नहीं पाते हैं और मर जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बच्ची अपने ही बच्चों को गोसले से नीचे जमीन पर क्यों गिरा रही हैं। तो ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि इसे अपने बच्चे से प्यार नहीं। बल्कि इनका मानना ये है कि जितने कम बच्चे होंगे ये उतने ही बच्चे से उनका पालन पूशन अच्छे से कर जगेंगे इसलिए बच्चों के ज्यादा संख्या होने पर ये सबसे कमजूर बच्चों को घोसले से नीचे गिरा देती है पक्षो के दुनिया में सबसे चालाक पक्षी में से एक है ये क्योंकि ये कभी भी अपना घोसला नहीं बनाती बलकि दूसरों के घोसलों में अंटे दीती है और वहां से भाग जाते हैं और ये अपने बच्चों को पालती भी नहीं इसके बच्चे जिस घोसले पर ये अंडे देती है वहां के पक्षी के जैसे व्यवार दिखाते है क्योंकि जिस पक्षी के घोसले में रहते हैं उन पक्षियों द्वारा इनका पोशन किया जाता है और जब ये कुक्कू बर्ड के अंदे दूसरे बर्ड के घोंसले पर विकसित होने लगते हैं तो दूसरे बर्ड के अंडों को घोंसले से बाहर फैकने का प्रयास करते हैं और धीरे धीरे सभी अंडों को बाहर फैक देते हैं और ये अकेले ही गोंस्तों में रहते हैं तो दोस्तों ये था आज का वीडियो ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और कॉमेंट्स कीजिए धन्यवाद